नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का अलफा मोनिटर यूट्यूब चैनल में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आवला जूस पीने के फायदे और नुकसान दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्थ हो सके तो चलिए शुरू करते हैं आवला का जूस पीने में थोड़ा कड़वा लगता है इसलिए ज्यादातर लोग इसका सेवन करना पसंद नहीं करते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं आमवले का जूस का सेवन स्वास्थे को अंगिनत लाथ पहुचाता है क्योंकि आवला का जूस पोशक तत्वों से भरपूर होता है इसलिए आमवले के जूस का उप्योग औशधिय के रूप में भी किया जाता है इसके सेवन से कई बीमारिया भी दूर होती है आमवले के जूस में विटामिन सी, जिंक, आयरन, कैरोटीन, फाइबर, विटामिन बी कॉंपलेक्स, कैल्शियम और एंटिक सीडेंस प्रचुर मात्रा में पाया जाता है लेकिन आवला जूस का अधिक मात्रा में सेवन नहीं करना चाहिए अधिक मात्रा में सेवन करने से स्वास्थ्य को नुकसान पहुँच सकता है आईए जानते हैं आवला जूस पीने के क्या-क्या फाइदे और नुकसान होते हैं आवला जूस का कब करे सेवन? आवला के जूस का सेवन सुभा खाली पेट ज्यादा फाइदे मंद माना जाता है सुभा खाली पेट आवला का जूस पीने से कई बीमारियां भी दूर होती है लेकिन आवला के जूस का 10 से 15 मिली ग्राम से ज्यादा का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे ज्यादा सेवन स्वास्थे के लिए हानिकारत माना जाता है आवला जूस पीने के फाइदे और नुकसान आवला जूस पीने के फाइदे आवला का जूस वजन कम करने में मददगार साबित होता है क्योंकि आवला के जूस में फाइबर मौजूद होता है इसलिए जो लोग बढ़ते वजन से परिशान हैं, उनको रोजाना आवला के जूस का सेवन करना चाहिए आवला के जूस में एंटि आक्सीडेंट के साथ साथ विटामिन सी की भी प्रचुर मात्रा पाई जाती है इसलिए इसका सेवन करने से खून साफ होता है आवला के जूस का सेवन करने से रोग प्रतिरोधक शमता मजबूत होती है क्योंकि आवला के जूस में विटामिन C अच्छी मात्रा में मौजूद होता है इसलिए अगर आप रोजाना आवला के जूस का सेवन करते हैं तो इससे आप कई बीमारियों की चपेट में आने से बच सकते हैं आवला के जूस का सेवन पेट के लिए काफी फायदे मंद माना जाता है अगर आप रोजाना सुबह खाली पेट आवला के जूस का सेवन करते हैं तो इससे पाचन तंत्र मजबूत होता है साथ ही कब्स, अपच और एसेडिटी जैसी शिकायत से भी चुटकारा मिलता है आवला का जूस आँखों के लिए काफी फायदे मंद माना जाता है अगर कोई रोजाना आवला के जूस का सेवन करता है तो इससे आँखों की रोशनी तेज होती है साथ ही अगर किसी को आँखों में खुजलिया जलन जैसी परेशानी है तो वह ठीक होती है गर्मी के मौसम में आवला के जूस का सेवन काफी लाभदायक साबित होता है क्योंकि आवला की तासीर थंडी होती है इसलिए गर्मी के मौसम में आवला के जूस का सेवन करने से शरीर को ठंडक मिलती है आवला जूस का सेवन स्किन के लिए भी काफी फायदे मंद माना जाता है क्योंकि आवला में विटामिन C की प्रचुर मात्रा पाई जाती है इसलिए इसका सेवन करने से स्किन संबंधी कई परिशानिया दूर होती है साथ ही चहरे पर ग्लोब ही आता है आवला के जूस का सेवन बालों के लिए काफी लाभधायक माना जाता है क्योंकि आवला के जूस का सेवन करने से बाल हिल्दी रहते हैं साथ ही अगर किसी के बाल जढ रहे हो तो जढ़ना भी काफी हद तक बंध हो जाते हैं आवला जूस पीने के नुकसान आवला के जूस का अधिक मात्रा में सेवन करने से कब्स की शिकायत हो सकती है आवला के जूस का अधिक मात्रा में सेवन करने से शुगर लेवल काफी लो हो सकता है इसलिए जो लोग शुगर की दवा का सेवन करते हैं, उनको आवला का अधिक मात्रा में सेवन नहीं करना चाहिए जिन लोगों को बलड प्रेशर की शिकायत होती है, उनको आवला के जूस का अधिक माकरा में सेवन करना चाहिए आवला से कई लोगों को इलर्जी होती है ऐसे में आवला के जूस का सेवन करने से अगर स्किन संबंधी कोई परिशानी हो तो इसका सेवन नहीं करना चाहिए इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों कृप्या वीडियो को छोटा सा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले